नमस्ते, मैं विकासदीप पांडे Perfect Academy के परिवार की तरफ से आप सभी लोगों का बहुत हार्दिक स्वागत अभिनंदन कर रहा हूं। दो मिनट मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। बात इसलिए ध्यान से सुननी है क्योंकि हमें लग रहा है कि मोदी सरकार जाने वाली है, और ऐसा हमें नहीं लग रहा है, ऐसा राहुल गांधी को लग रहा है। क्यों? क्योंकि राहुल गांधी ने लोकसभा में मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आए हैं, और अविश्वास प्रस्ताव को इंग्लिश में कहा जाता है no confidence motion. पहली बात तो ये जानेंगे कि आखिर ये no confidence motion है क्या। कि भैया अगर no confidence motion पास हो जाता है लोकसभा में, जो मौजूदा सरकार होती है वो गिर जाती है, मौजूदा सरकार को इस्तीफा देना पड़ता है। कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, बड़ी भयंकर वाली चीज है। क्या होती है, क्या इसका इतिहास है, अभी तक कितनी बार लाया गया है, सबके बारे में एक एक करके बहुत आसान भाषा में आपको समझाऊं। क्लियर है सारी की सारी चीजें? ये तो तुम फोटो देख ही रहे होगे, भैया मोदी जी टेंशन में आ गए और राहुल गांधी तो उंगली तो दिखाएंगे ही, क्योंकि यही विपक्षी तो लेकर के आया है अविश्वास प्रस्ताव। मोदी जी यानी कि रूलिंग पार्टी और राहुल गांधी यानी कि अपोजिशन। क्या है पूरा का पूरा मैटर? अविश्वास प्रस्ताव की अगर आपको कहानी समझनी है तो हम लोग थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में चलते हैं। अभी तक अविश्वास प्रस्ताव 27 बार लाया गया है और ये वाला अगर जोड़ लोगे तो टोटल 28 हो जाएगा। अभी जल्दी विपक्ष लेकर के आई है ना, यानी इस अविश्वास प्रस्ताव को अगर छोड़ दिया जाए, अभी तक टोटल अविश्वास प्रस्ताव 27 बार लाया गया है। पहली बार लाया गया था उन्नीस सौ साठ में और उस समय जवाहरलाल नेहरू की क्या थी, सरकार थी। पहली बार कब लाया गया? उन्नीस सौ साठ में। क्लियर है सिंपल सी बात। 27 बार में सबसे पहला जान लो और सबसे लास्ट तुम्हें पता है अभी मोदी सरकार के खिलाफ 2023 में लाया गया है। क्लियर है सारी की सारी चीजें। अभी तक किस प्रधानमंत्री के ऊपर या किस प्रधानमंत्री के, के कार्यकाल में सबसे अधिक अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, मतलब उनके खिलाफ ही सबसे अधिक अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, तो प्रधानमंत्री का नाम है इंदिरा गांधी। भैया सबसे ज्यादा बार अविश्वास प्रस्ताव इंदिरा गांधी के खिलाफ 15 बार लाया गया है। ये तो सारा डेटा मैंने ब्लू में लिखा है, ब्लू वाला डेटा ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है। अब सुनो सबसे खतरनाक बात, अभी तक 27 बार अविश्वास प्रस्ताव आया है और 3 बार ऐसा हुआ है जो सरकार चल रही है वो सरकार गिर गई। कब कब गिरी ये सुनो, सरकार गिर गई 3 बार। कब कब गिरी है? सबसे पहली पहली बार सरकार गिरी है 1990 में, और 1990 में सरकार थी वीपी सिंह की। दूसरी बार सरकार गिरी एचडी देवगौड़ा की, और कब, ये इधर चला थोड़ा गया है 1997, 1997। क्लियर है सिंपल सी बात। और तीसरी बार अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार गिर गई है 1999 में। तो भैया इसको हल्की चीज ना मानो, अविश्वास प्रस्ताव अगर पास हो जाता है जो मौजूदा सरकार होती है वो सरकार गिर जाती है। और ऐसा पहले भी हुआ है तीन लोगों के साथ, किसके किसके साथ? वीपी सिंह के साथ, एच डी देवगौड़ा के साथ और सबसे लास्ट अटल बिहारी वाजपेयी, उनके साथ तो जल्दी हुआ था 1999 में। क्लियर है, सिंपल सी बात। होता क्या है, अविश्वास प्रस्ताव को सिर्फ और सिर्फ पहली बात यह जानिए कि लोकसभा में ही लाया जा सकता है, राज्यसभा में अविश्वास प्रस्ताव यानी कि नहीं लाया जा सकता। पहला डेटा। अविश्वास प्रस्ताव में आखिर होगा क्या? अविश्वास प्रस्ताव में होता यह है, जो मौजूदा सरकार रहती है उसको बस ये बताना पड़ता है कि लोकसभा में उसकी मेजोरिटी है, यानी कि उसका बहुमत है। अब आप सोचेंगे, आपके दिमाग में एक भैया क्या कहते हैं, एक क्यूरोसिटी आएगी, सर क्या मोदी सरकार गिर ही जाएगी क्या? मैं कहूंगा नहीं, मोदी सरकार लोकसभा में बहुत मजबूत है, क्योंकि मोदी सरकार की जो पार्टी है यानी बीजेपी और जो उनका अलायंस है यानी कि एनडीए, एनडीए की टोटल सीट है लोकसभा में 333। क्लियर है, सिंपल सी बात। और लोकसभा में मोदी सरकार बहुत अधिक मजबूत है, तो इस बार जब अविश्वास प्रस्ताव पास होगा तो मोदी सरकार नहीं गिरने वाली। जब मोदी सरकार नहीं गिरने वाली तो आखिर विपक्ष के लोगों ने ये अविश्वास प्रस्ताव लाया ही क्यों? विपक्ष के लोगों के द्वारा ये अविश्वास प्रस्ताव इसलिए लाया गया है क्योंकि उन्होंने रीजन दिया है कि मणिपुर में जो हिंसा हुई, मणिपुर में जो उस लड़की के साथ ब्रूटली तरीके से बलात्कार किया गया, उसको रोड पे घुमाया गया, उसी की अटेंशन में, उसी के गुस्से में कि लोगों का ध्यान जाए, इसलिए हम अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आए हैं। यह है सिंपल सी बात। कुछ फैक्चुअल डेटा है, आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, आप लोग जान लीजिए। अगर आप जानकारी के लिए देख रहे हैं तो भी आप जान लीजिए, क्योंकि आपको जानना जरूरी है। अविश्वास प्रस्ताव सिर्फ लोकसभा में लाया जाता है। अविश्वास प्रस्ताव मंत्री परिषद यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के खिलाफ लाया जाता है। और अविश्वास प्रस्ताव अगर पास हो जाता है तो जो मौजूदा सरकार होती है वो गिर जाती है। और अविश्वास प्रस्ताव से बचने का एक ही तरीका है, आप लोकसभा में अपना बहुमत साबित कर दें। बहुत आसान भाषा में मैंने आपको अविश्वास प्रस्ताव बता दिया। आपको जानकारी कैसे लगी मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए, क्योंकि जैसा आप कमेंट करेंगे उसी अनुसार मैं आगे की वीडियो में क्या सुधार करना है और क्या और अच्छे से चीजों को बताना है, मुझे फीडबैक उसी से पता चलता है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।